दोस्तों सब्सक्राइब बटन को दबा दे और घंटे की आठार के बेल घंटी को भी दबा दे ताकि हमारे नए वीडियो आपको लगातार मिलते रहें नमस्कार दोस्तों धर्म रहसे चैनल पर आपका एक बार फिर से स्वागत है आज हम बात करेंगे कि कैसे मृत आत्माओं से संपर्क किया जाता है उसकी क्या विधिया है और इसको भेजा है पुष्ट प्रकास्तिवारी जी ने जिनको आप जानते हैं उनके कई और भी विडियो वो बनाने के लिए हमको इमेल के माध्यम से भेज चुके हैं और आप लोगों ने उनकी जो भी विद्याय है उनको जाना है तो आज उन्होंने बेजा है कि कैसे किसी मरे वेवेख्ती से या जो मरी भी आत्माओं हैं उनसे संपर्क साधा जाता है इसमें हमें क्या करना चाहिए और किस प्रकार से उसका जो है निदाकण भी करना आना चाहिए साथी साथ साफधानी है इसमें क्या-क्या बरती जानी चाहिए इस संबंद में उन्होंने अपना ये लेटर या पत्र प्रकाशित किया है आज और उसी को मैं आप लोगों के सामने दिखा रहा हूँ और उनके जो इसमें experience रहा है यानि कि कैसे उन्होंने मेरे तात्माओं से संपर्क किया था तो उसी को उन्होंने ध्यान में रखते हुए यहाँ पर अपना ये पत्र भेजा है और बताया है कि कि जो भी वेक्ति अगर आपके मर चुके हैं या पूर्वज हैं या पुराने लोग हैं उनसे आप किस प्रकार से संपर्क कर सकते हैं साथी साथ उन्होंने सावधानिया सब्द भी आगे लिखा तो इसका मतलब यह है कि आप इसमें कोई गल्ती ना करें ताकि आपको कोई समस्या ना आए जिसकी वज़े से तो चलिए शुरू करते हैं कि आखिर उन्होंने क्या कहा है सीवा में धर्म रहसे चैनल को प्रेशित मेरानभव सीर्शक मृतात्माव से संपर्क साधना और सावधानिया सरप्रतम भाई सहाब को प्रणाम और चैनल के सभी दर्शकों एबं नए साधक मित्र भाई बहनों को मेरा नमस्कार मेरा नाम पुष्प्रकास्तिवारी है मृत आत्माय जहां विज्ञान एवं तांत्रिकों और सामानी प्राणियों के लिए जिग्यासा और चर्चा का विशे रही है वहीं समय के अनुसार इस विद्याओं में और इनके प्रयोगों में भी बदलाव लगातार होते रहे हैं आज आत्माओं से संपर्क करने की अनेको विध्या संसार भर में प्रचली थे मृत आत्माओं के संपर्क की आवशक्ता हमें तब पड़ती है जब हम किसी पूर्वस द्वारा रखी गई कोई ऐसे सामान की तलाश कर रहे हों जो उसने अकेले में रख दी हो और किसी कारण वर्ष घरवालों को बताने से पहले ही उसकी मृत्य हो चुकी हो या हम अपने भविषय के बारे में जानने के लिए भी आत्माओं के माध्यम से हम जान सकते हैं या किसी तांत्रिक द्वारा चलाई जाने वाली एक ऐसी क्रिया जो उसके मृत्यु के बाद भी पीड़ी दर-पीड़ी चलती चली आ रही हो या फिर किसे के द्वारा दिया गया कोई श्राफ जो आत्मा के माध्यम से पीड़ी दर पीड़ी वो भी चलता चला रहा हो उसके विमोशन के लिए ही उसी आत्मा के माध्यम से समाधान संभव हो पाता है अच्छी आत्माओं के द्वारा हम बहुत सी गुप्त जानकारी भी प्राप्त कर सकते हैं आत्माओं से संपर्क करने का पहली विद्या जो है वो प्लान चार्ट ये कई प्रकार से बुनते हैं दूसरी सबसे प्रबल विध्या माध्यम है प्लान चाड का निर्माण करने के लिए सफेद कागज की गोल आकरिती में अंग्रेजी के कैपिटल लेटर के 26 अक्षर लिखे जाते हैं और इनके नीचे जीरो से लेके 9 तक के अंक 33 खानों में अंतर पर लिखे जाते हैं और इसी गोले के अंदर उत्तर दिशा में यस और दक्षिन दिशा में नो और यंतर के बीच गुडबाई अंग्रेजी में ही लिखकर यंतर के बीच में एक छोटा गोला एक 50 पैसे की नाप का बनाए या एक छोटी कटोरी इसी वजन की ले या सिक्के का एक भाग काला करके इसमें प्रयोग किया जा सकता है तो प्रयोग करता दो से तीन चार हो सकते हैं इतने सारे लोग कार सकते हैं एक साथ बैठके रातरी दस बजे के बाद का समय इसके लिए अच्छा मने जाता है यंतर के पास आप मुमबत्ती जलाकर कमरे में खुश्बू के लिए अगरबत् उसके बाद सिक्के के उपर कटोरी के उपर सभी अपनी तरजनी उंगली सिक्के के उपर रखकर पहले परमपिता परमात्मा का ध्यान करके एक साथ आत्मा का ध्यान करते हैं आत्मा के आने पर आसपास रखी चीजों में कमपन महसूस होने लगता है और फिर अचानक शांत होकर सिक्का या कटोरी के माध्यम से एक एक अक्षर पर घूम कर प्रश्णों के उत्तर आत्मा के माध्यम से सभी को मिलते हैं अपने अभीष्ट प्रश्नों के उत्तरों को पाकर साधक आत्मा से वापस जाने की प्रातना कर उसे वापस भी भेज दें आजकल ऑनलाइन माध्यम से बनाया गया यह यांतर प्रात किया जा सकता है दूसरा माध्यम जो है आत्मा उसे संपर्ण करने की एक शक्तिसाली विद्या है इसमें जिस आत्मा को आपको बुलाना होता है उसका कोई सामान, फोटो या जो कुछ भी उपलब्ध हो सके उसको ले करके उसक्रिया को संपर्ण करने के लिए जरूत पड़ती है इसमें चार विक्ति की आवश्चकता है जिसमें से तीन साधाक होने जी और चौधा एक सिद्ध होता है सभी में एक दूसरे के प्रती एकता बहुत होनी आवश्चक है इसमें कोई एक दूसरे का विरोधी विचारवाला ना हो सबसे पहले सामान के पास एक मुंबत्ती को जलाकर अगरबत्ती जलावें और यंत्र को बीच में रखकर उसके पास भी मुंबत्ती जलाएं यंत्र के सामने इस प्रकार से बैठे हैं कि सिद्ध कामू उत्तर दिशा की तरफ हो और साधक आमने सामने चारो तरफ बैठे हुए हो तो इस प्रकार आप यंत्र पर अपने हाथ को आप रखेंगे और सभी के अंगूठे से अंगूठे और करनिष्ठी का एक दुसरे से परिस पर जुड़ी रहे यानि कि सारे सारे अंगूठे सबके जुड़े हुए होंगे और चुक सबसे छोटी वाली उंगूठी है वो भी आपस में दुसरे से जुड़ी रहेगे तो सरव पर्थम सिद साधक से परमात्मा का ध्यान करने को लिए कहता है उसके बाद सभी मिलकर एक ही आत्मा का आवाहन करते हैं थोड़ी ही देर में साधक के शरीर में जंजनाहट या संसनाहट या जी को कहिए कि कमपन के साथ आत्मा का प्रवेश उंगलियों के माध्यम से होता है उस समय उंगलियों में कमपन होने लगता है और साधक इस्थिर सा दिखाई देता है उस समय सिद्ध यंत्र से प्रशन करता है कि अगर यंत्र में किसी आत्मा का प्रविश हो चुका है तो मेरा वाला भाग उपर उठ जाए तो यंत्र का उपर भाग जो होता है वो उपर उठते ही फिर आत्मा द्वारा उसको यथा इस्थान पर फिर प्रशन कर्या किया जाता है हर बार यंत्र अपने इस्थान से उपर नीचे होकर जवाब देता रहता है इसी प्रयोग को मंत्र की सहायता से साधक और सिद्ध एक दुसरे का हाथ पकड़ कर भी कर सकते हैं लेकिन यह बहुत खतरनाक है क्योंकि इसमें आत्मा शरीर में आकर एक साथ सभी प्रशनों के उत्तर देती है और फिर सिद्ध इसे वापस मंत्रों के सहायता से भेज देता है यह साधना केवन नए साधक एवं दर्शकों के लिए जानकारे हित्तु दी गई है इसमें मंत्रों को गुफ्थ रखा गया है जिससे किसी को नुक्षान न हो प्लान चार्ट और के माध्यम प्रयोग करने के लिए कुस्ताफधनियों की अवश्रक्ता होती है सबसे पहली बात है कि प्लान चार्ट और माध्यम का प्रयोग खराब मौसम तेज हवा के चलने पर नहीं करना चाहिए आत्माओं के आने पर उनसे निवीदन पूर्वक ही कारे करने के लिए कहा जना चाहिए और आत्माओं का मजाग नहीं उड़ाना चाहिए नहीं तो आपको भेंकर नुक्सान हो सकता है इस प्रयोग को अकेले कभी नहीं करें केबल प्रयोग कुशल विक्ति की देखरेक में गुरू के संगरक्षण में या किसी प्रेत विद्या विशेशग्य की देखरेक में ही इसकी अलिकारे को संपन करना चाहिए आत्माओं के आने पर उनसे भगवान के विशे में कुश ना पूछे और उनसे उनकी मौत के विशे में भी ना पूछे नहीं तो वो क्रोधित होकर आपको नुक्सान पहुचा सकती है अगली पाचवी बात है कि डर या भै को किसी भी प्रकार से अपने उपर हावी नहीं होने देना चाहिए और किसी भी इस्तिती में प्लान चाट छोड़कर नहीं भागना चाहिए अनिता आत्मा या तो सही पर हावी हो जाएगी नहीं तो प्रयोग इस्थान पर हमेशा के लिए वो बस जाएगी या निए उसी इस्थान पर हमेशा के लिए रहने लग जाएगी इस बात को समझके ही आत्मी को कारे करना जाएगी चटी बात में यह है कि प्रयोग करते समय आत्मा आती हैं तो वो अपनी मर्जी से आती है और जाती भी जो है वो भी अपनी मर्जी से ही जाती है तो अगर आत्मा जाने के लिए मना कर दे किसी वज़े से ऐसा हो सकता है तो परिशान नहीं की आवशक्ता नहीं है थोड़ी देर बाद फिर से प्रयास करें ये मेरा स्वयम का अनुभव है और थोड़ी देर में वो जाने के लिए तैयार हो जाएगी तो इस प्रकार से पुछ प्रकार से दिवारी जी ने यहाँ पर इसका मतलब यह प्रयोग करके भी देखा है तो यह कह रहे हैं कि अगर जल्दी आत्मा वापस नहीं जाती है तो एक बार फिर से पुना प्रयास करते रहें ताकि वो फिरो जाने के लिए तैर हो जाती है गुमने लगे तो गुडबाय करके इस क्रिया को तुरंत रोग दे नहीं तो सबका नुकसान इससे हो जाता है इसलिए मतलब इस तरीकी कभी स्थिति पैदा हो सकती है किसी के आगे कि वह सिक्का या कटोरी जो है कई वर्णों में चारो तरफ से इधर से गुमने लगे तो वह शक्ती प्रबल है इसका मतलब वहती प्रबल है तो वो आपको नहीं आने देना चाहती है या यू कहिए कि उसके पास और भी ज़्यादा पावर होने की वज़े से आप उसको रोग भी नहीं पाएंगे इसलिए हो सकता है कि इन्होंने यहाँ पर बताया है कि उसको कर देना चाहिए कि आप आप यहाँ से प्रस्थान करिए आपको यहाँ नहीं के वशकता नहीं इसलिए प्रक्रिया को रोग देना चाहिए अगर ऐसा नहीं करते हैं तो निक्सान होने की संभावना बढ़ जाती है इसके साथ ही मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ और लोग जहां पुरानी दुरलब जानकारियों को जान पा रहे हैं वहीं धर्म रहस्य चैनल के माध्यम से प्रेणा और ग्यान एक साथ मिल रहा है जै मातादी पुष्प प्रकास दिवारी अब आकी उनको नीचे उनका एमेल आईडी लिखा हुआ है तो यह पुष्प प्रक प्रकार से हम मृत आत्माओं से संप्रक कर सकते हैं आत्माओं को कैसे सादना है Iya और आगर आपको यह जानकारी पसंद आई हो तो लाइक करें शेड-करें सब्सक्राइब करें आपका दिन मंगल में हो ।ा बॉत